हलो गाईज, फाइनली वीवो V20 9 5G स्मार्ट फोन की इंडिया लॉंच डेट भाहर आ जुगी है, कब ये फोन को इंडिया पे लॉंच हिया जाएगा, ये भी आज हम लोग बात करने वाले, साथ ही ये फोन की सभी कन्फर्म स्पैक्स तो अल्रेडी भाहर आ जुगी थी, ले सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, ये फोन के कुछ हाईलेटेडड कीज के बारे में, जो कि सबसे पहले इसका लूप अन्ड डिजाइन ही होगा, ये फोन हमिशा गी तरह काफी प्रिमियम वाले लूप अन्ड डिजाइन के साथ आने वाल है, और ये बदा रहा हो, इस बा यानि कि phone काफी ज़्यादा light weight and slim होगा, तो hand-on experience भी काफी different होगा ये phone का, अब बात करें अंदर की specifications की, तो ये phone 6.78 inches की 1.5K resolution के साथ, एक 3D bold curve AMOLED display के साथ आने वाल है, जहाँ पे 120 Hz के refresh rate का support दिया जाएगा, यानि कि smooth experience display का काफी better मिलेगा, इसके अलावा curve होगा, तो feel experience भी better मिलेगा, और ये display SDR10+, 10-bit color saturation, 1300 nits के peak brightness को भी support करेगा, यानि कि outdoor पे भी display bright होगा, साथी content watching को लेकर यहाँ पे आप लोग, natural pure content watching display के साथ कर पाऊगे, rear पे triple camera का setup दिया जाएगा, premium से camera module के साथ, जहाँ पे dual flush रहने वाला है, एक ring LED flush and एक normal flush, बागी 50 megapixel की primary shooter with OIS, and 8 megapixel की ultra wide angle, बागी 2 megapixel की deep sensor, तो primary shooter से आप लोग अच्छे खासे clarity के साथ, इस table पे video record कर पाऊगे, और vivo का आपको optimization भी पता ही होगा, flexible level वाला रहता है, तो clarity पे कोई भी compromise नहीं किया जाएगा, इसके अलावा front पे 50 megapixel की center punch वाली selfie shooter के साथ आने वाला है, यानि की front से भी rear वाला ही आप लोग video graphic कर पाऊगे, तो एक camera lever के लिए ये phone definitely काफ़ी जादा best रहने वाला है, and performance की बात करें, तो ये phone performance को लेकर Snapdragon 770 8G वाले 5G processor के साथ इसको globally launch किया गया, लेकिन हो सकता है कि इंडिया वाला variant पे हमें processor को लेकर कुछ बहुत changes देखने को मिल सकते, या हो सकता है कि यही same processor के साथ ही launch कर दिये जाए, इंडिया के इंदर, और ये processor के इंदुदुबेंच पर score रहा 6,000,000 की आसपास आता है, तो performance काफी अच्छा कासा दे देगा, और बैटरी डिपार्टमेंट भी decent रहने वाला, ये phone का 4600 इमिज की बैटरी दी जाएगी, और इसे चार्ज करने के लिए 80W की fast charging का support दिया जाएगा, और charger with boxy रहने वाला है, जिसके साथ आप लोग 25-30 मिनेट के आसपास अपने बैटरी को full charge कर पाऊगे, अधर इसपेक्स की बात करें, तो यहाँ पे in-display fingerprint रहने वाला है, mono speaker दिया जाएगा, हलाकि मेरे ख्याल से dual stereo speaker मिलना था, बट speaker काफी loudly होगा, quality, sound quality काफी better मिलेगा, इसके साथ यह phone दो RAM रहन विरेंट के साथ लाँच किये जाएगे, पहला विरेंट 8-256 होगा, और दूसरा विरेंट 12-256 होगा, तो overall यह कुछ confirm specs हमें, Vivo V29 5G स्मार्टफोन के साथ देखिन को भी लेगे, अब launch date की बात करें तो भार आईए, हलाकि officially launch date नहीं है, लेकिन बताया जा रहा है कि यह phone 4th October को इंडिया पे launch हिया जाएगा, यानि कि next month definitely यह phone इंडिया पे आने वाल है, price phone की बात करें तो बताया जा रहा है कि यह phone की जो base variant होगी न, उसे इंडिया के अंदर 35,000 के नीचे वाले price point पे इंडिया पे launch किया जाएगा, तो Vivo की V series एक premium segment के अंदर आती है, तो देखा जा तो यह price point value for money हो सकता है, Vivo brand की accounting, बाकि आप लोग अपना opinion मुझे comment section में बता सकते हो, तो यह था गाइस, Vivo V29 से जोड़े काफ़ी सारे details, तो होपियो गाइस आज का यह video आप सबको पसंदा होगा, पसंदा होगा तो like करना, comment करना, अपने दोस्तों के साथ सेर करना, और मिलते गाइस हम लोग लें fresh video के साथ, तब तक लिए, bye bye and take care.